अकाश्वानी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं सेंगता पैनुर जी पहली मुख्य समाचार मुख्य मंतरु शिवरा सिंग चौहा ने प्रदेश में प्रते माहा एक लाख लोगों को रोजगार उपलब्ध करानी की विवस्था बनानी के दिये निर्देश टीका करन का दूसरा चरण शुरू तीन लाग से ज्यादा फ्रन्ट लाइन वरकर्स को लगाया जाएगा कोवट का टीका पीएस्सी की प्रारंफिक परीक्षा के लिए कल तक किये जा सकते हैं आवेदन 11 अप्रेल को होगी परीक्षा और प्रदेश सरकार जल्द ही शुरू करेगी वैद्य आपके द्वार योजना अब समाचार विस्तार से मुख्यमंत्रों श्रवरा सिंग चौहान ने कहा है कि प्रदेश में प्रती महा एक लाख लोगों को रोजगार मिले ऐसी व्यवस्था करना आवश्यक है इसके लिए और द्योगिक प्रशिक्षन संस्थानों का प्रभावी संचाल अंसुन श्रित करना जरूरी है जिससे यहां के विद्यार्थियों का शक्त प्रतिशत प्लेस्मेंट हो सके उन्होंने ये बात कल मंत्राले से प्रदेश के सभी कमिशनर, कलेक्टर, आईजी तथा एसपी स्तर के अधिकारियों की वीडियो कॉन्फरेंस के द्वितिय सत्र को संबोधित करते हुए कही इस दोरान स्वचिता सर्वेक्शन दोहजार इकीस, गौसेवा योजना, रोजगार मेलों के आयोजन, मन्रेका योजना, यूरिया और खात की उपलब्धता, मिलावट से मुक्ती अभ्यान, वनाधिकार पट्टों के वितरन, गेहु उपारजन, जलजीवन, मिशन, सहित व भने योजनाओं की समीक्शा भी की गई, उत्राखन में कल हुई ग्लेशिय दुरघटना के बाद राहत और बचावकारे पूरे जोरो पर हैं, प्राकृतिक आपदावाले इलाके के आसपास से भी लोगों के लापता होने की खबर मिली है, जिससे उनकी संख्या खरीब दो करोड रुपे दिये हैं, प्रदेश में 3,31,000 फ्रंट लाइन वरकर्स को कोरोना का टीका लगाया जाएगा, ये सब ही पुलिस, राजस्व, नग्रेनिकाई और पंचाज संस्थाओं के अधिकारी कर्मचारी है, फ्रंट लाइन वरकर्स का टीका करण कल से शुरू हुआ है लोग स्वास्त एवं परिवार कल्यार मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने बताया कि इस सबता चार दिन फ्रंट लाइन वरकर्स का वैक्सिनेशन किया जाएगा, स्वास्त मंत्री ने इकल टीका करण के लिए पहुँचे लाभार्थियों से भी चर्चा की, लाभ चौधरी ने बताया कि अगले चरण में पचास वर्से अधिकायों के व्यक्तियों को वैक्सिन लगाई जाएगी, मैं भी इस समू में शामिल हूँ उधर इंदोर में पहले दिन जिले में 1651 अगरिम पंक्ती के कारेकरताओं को टीके लगाए गए, जबलपुर में कलेक्टर कर्मवीर शर्मा ने जिला अस्पताल में कोरोना का टीका लगवाया, वहीं पन्ना में अडिशनल स्पी सहित 105 पुलिस अधिकारियों कर्मचारियो ने COVID-19 वैक्सीन लगवाई, निवाडी जिले में सामुदाइक स्वास्त केंद्रो में फ्रंट लाइन वरकर्स को द्वितिय चरण में टीका लगाया गया, आगर मालवा जिले के 5 टीका करण केंद्रों पर 311 हव्यक्तियों का टीका करण किया गया, प्रदेश में कोरोना के सक्रिय प्रकरण 2,041 है, वहीं बीते 24 घंटों में कोरोना के 193 नए मामले सामने आए हैं जबकि 3 लोगों की मौत हुई है, इसके बाद राजिय में संक्रमितों की कुल संख्या 2,56,591 और मृत्कों की संख्या 3,830 हो गई है, नए मामलों में इन दौर में 19, भोपाल में 74, जबलपूर में 29 के अलावा अन्य जिलो में 10 से कम मरीज मिले हैं, इन में 22 जिले ऐसे हैं जहां आज नए प्रकरण 0 रहे, वरिष्ट समाथ सेवी और साहितिकार बोहन मुरली वाला ने COVID-19 से बचने के लिए गाइडलाइन्स का पालन करने की अपील की है, कोविड-19 से बचाओ और सुरक्षित रहने के तीन उपाए, मास्क लगाएं, दो गस दोरी है जरूरी, सुरक्षित दोरी रखें, हाथ और मूँ साफ रखें, ब्रेक के बाद बुलिटन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है, मुख्य परीक्षा अगले महा 21 से 26 मार्च तक आयोजित होगी, राजे सरकार ने चार आला अधिकारियों का तबादला करते हुए, उनकी नवीन पत स्थापना की है, नीमच कलेक्टर जितेंद्र सेहराजे को भोपाल मंतुराले में अपर सचिफ पदस्त किया गया है, जबकि कलेक्टर राकेश सिंह का भोपाल तबादला करते हुए, मंतुराले में उन्हें उप सजिफ बनाया गया है, वहीं गुना पुलिस अधीक्षक राजेश कुमार सेंग और निवाडी पुलिस अधीक्षक वाहनी सिंह का भोपाल तबादला करते हुए, पुलिस मुख्याले में सहायक पुलिस महानरीक शक पदस्त किया गया है, एक अन्या देश में गुना की नगरपाले का अधीक्षक नेहा पचीसिया को भोपाल पुलिस मुख्याले में उप पुलिस अधीक्षक के पदपर स्थाना अंतरित कर पदस्त किया गया है, आयश राजे मंत्रुी रामकिशोर कावरे ने बताया है कि आयश विभाग वैद्य आपके द्वार योजना पर काम कर रहा है, बहुत जल्द ही ये योजना लागू होगी और मरीजों को आयुरवेद पद्धती से उपचार की घर पहुत सेवा दी जाएगी, श्रिकावरे ने कल जिला आयश कारियाले बालाखाट में आयश चिकटसकों की बैठक में ये जानकारी दी, शिकावरे ने आयश चिकटसकों से कहा कि आयश विभाग के शास्किय सेवकों के समयमान वेतन, परिविक्षा अवधी और अन्य समस्याओं का उनके द्वारा निराकरन कराया जा रहा है गौहाटी में खेली जा रही 36 वी राश्य जूनियर अथलेटिक्स प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश अथलेटिक्स अकादमी के खिलाडियों का शांदार प्रदर्शन जारी है प्रदेश के खिलाडियों ने कल दो सवन एक रजट और एक कास्य सहित चार पदक मध्य प्रदेश को दिलाए प्रतियोगिता के तीसरे दिन अकादमी के खिलाडी सुनील डाबर ने 5000 मीटर दौड में 14 मिनट 13.95 सेगिंड का समय लेकर नया राश्य रिकॉर्ड बनाया ये राश्य प्रतियोगिता 10 वरवरी तक खेली जाएगी बात क्रिकेट की चैने क्रिकेट टेस्ट मैच में इंग्लिन ने भारत को 420 रन का लक्ष दिया है जवाब में चौथे दिन भारत ने एक विकेट पर 49 रन बना लिये हैं शुबमन गिल 15 और चेतेश्वर पुजारा 12 रन बना कर क्फ्रीस पर थे रोहित शर्मा 12 रन बना कर आउट हुए इससे पहले इंगलिन की टीम दूसरी पारी में 178 रन बना कर आउट हुई समर्थन मूले पर धान खरीदी और मिलावट से मुक्ती अभियान के अंतरगत हुशंगाबाद जिले को प्रदेश में बहतर प्रदर्शन करने वाले जिलों में स्थान प्राप्त हुआ है बेरोजगार युवाओं को रोजगार के अफसर उपलब्ध कराने के लिए नगर निगम जबलपूर और CII के संग्त तत्वावधान में आज रोजगार मेले कायोजन किया गया है आगामी नगरपालिका और पंचायतों के निर्वाचन के संदर में रतलाम जिलासतरीय स्टैंडिंग कमिटी की बैठक कल कलेक्ट्रेट में संपन्न हुई इंदोर नगर निगम और जिले के आठो नगरिय निकायों के साथ साथ त्विस्तरीय पंचायतों की प्रारुप मद्दाता सूची का प्रकाशन कर दिया गया है और कोरोना वैक्सिनेशन के लिए समाप्त हुए पहले चरण में सागर संभाग प्रदेश में प्रधम और छातरपुर चौथे स्थान पर रहा अंत में बुलिटन के मुख्य समाचार एक बार फिर मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चौहान ने प्रदेश में प्रतिमाह एक लाख लोगों को रोजगार उपलब्ध कराने की विवस्था बनाने के दिये नर्देश टीका करन का दूसरा चरण शुरू तीन लाख से ज्यादा फ्रंट लाइन वर्कर्स को लगाया जाएगा कोविट का टीका पियसी की प्रारंफिक परीक्षा के लिए कल तक किये जा सकते हैं आवेदन 11 अप्रेल को होगी परीक्षा और प्रदेश सरकार जल्द ही शुरू करेगी वैद्य आपके द्वार योजना इस बुलिटिन के अंध में एक अपील हमेशा ध्यान रखे मास्क और दोगज की दूरी हाधोना भी है जरूरी नमस्कार